Hello everyone, welcome to study IQ. This is Manish Srivastava. जैसा कि आपको पता है, रोजाना 12 बजे हम लोग ने सेशन लेना स्टार्ट किया है। तो आज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन पर बात करने वाले हैं और वो है हुंड्स के ऊपर। हुंड्स के ऊपर कई तरह का कंफ्यूजन रहता है कि ये कौन थे, क्या थे, तो इसके बारे में एकदम डिटेल्ड एनालिसिस करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है हुंड्स और इसमें बहुत जो है इंपॉर्टेंट रूलर्स में तोरमाण हुआ है, मिहिरकुल हुआ है, इनके बारे में भी समझेंगे कौन कौन से इंस्क्रिप्शंस हैं, किस तरीके से हुंड्स इंडिया में आए। क्योंकि आप गुप्त पढ़ेंगे, आप हर्षवर्धन को पढ़ेंगे, आप राजपूत को पढ़ेंगे तो बीच बीच में हुंड्स का नाम आता है, लेकिन हुंड्स के ऊपर कुछ क्लैरिटी कोई भी तरीके से अच्छे से नहीं होती है। तो लेक्चर आखिरी तक जरूर देखिए, हुंड्स के बारे में आपको सारी चीजें समझ में आएगी। इनको हुंड्स किनको कहा जाता था, ये व्हाइट हुंड्स कौन थे, एफिलेट्स या हेप्टिलेट्स किसको कहा जाता था, तो ये सारी इंफॉर्मेशन आपको एंड तक पता चल जाएंगी। तो शुरू करते हैं आज का सेशन। गुड आफ्टरनून एवरीवन, और बात करते हैं किसके ऊपर, जो भारत पर जिन्होंने आक्रमण किया, कौन सी जनजाति थी, कौन सी जाति थी, तो उनको हूण कहा जाता था। तो इनके बारे में बात करें तो ये कौन है हूण, तो इनको बताया गया कि भाई सेंट्रल एशिया में एक ट्राइब रहा करती थी जो सीथियनों से ही निकली थी। अब ये सीथियन क्या कौन है, तो आप जब पढ़ेंगे हिस्ट्री को तो हिस्ट्री में आप फॉरेन इन्वेडर्स के बारे में पढ़ते हैं। इंडिया के ऊपर फॉर, जो फॉरेन इन्वेडर्स थे, फॉरेन इन्वेडर्स, इन फॉरेन इन्वेडर्स में विदेशी आक्रमणकारियों में या विदेशी आक्रांताओं में जो आक्रमण हुए उनमें चार अटैक्स इंडिया के अंदर पढ़ते हैं आप। एक पढ़ते हैं इंडो ग्रीक्स को, जिनको हिंदू, यूनानी, यवन, बैक्टीरियन कहा जाता है। एक पढ़ते हैं शक, दूसरे पढ़ते हैं पार्थियन और पढ़ते हैं कुषान्स। तो अगर हम देखें ये जो शक है इन्हीं का एक नाम क्या है, सीथियंस भी कहा जाता है। तो ये जो एक जनजाति है जिनको क्या कहा जा रहा है, हुंड्स कहा जा रहा है। तो हुंड्स को बताया गया कि हुंड्स क्या हैं, तो हुंड्स भी एक एक बर्बर जनजाति है, एक जंगली जनजाति है जो सेंट्रल एशिया में रहती है, जो मंगोल और सीथियन से ही निकली हुई है, जो चाइना के आसपास वाले रीजन में रहा करती थी। और ये जो है आपका लगभग सेकेंड सेंचुरी बीसी में, दूसरी शताब्दी ईसा पूर्वी के अंदर मध्य एशिया के अंदर एक बर्बर जनजाति के तौर पर जानी जाती है, जो क्या थी, सीथियन थी। सीथियन जो भारत में शक शासक आए थे, जिनमें आपने रुद्रदामन का नाम सुना होगा, नहापान का नाम सुना होगा, वही शकों की ब्रांच से निकले हुए हैं ये। तो ये कहाँ रह गए, सेंट्रल एशिया में ही रह गए। तो ये जो चीज हम समझ रहे हैं कि कहां पर थे, ये सेंट्रल एशिया में हुआ करते थे। तो फॉरेन इन्वेडर्स में शक को याद रखेंगे। तो ये जो हुंड्स हैं ये कहां पर हैं, तो मध्य एशिया में है। और क्या है, तो इन्हीं को मंगोल या सीथियन कहा जाता है कि इनका ये मंगोली थे, मंगोल थे या सीथियन हुआ करते थे। ये दो चीज याद रखेंगे। इसके अलावा ये क्या है, तो एक काफी बर्बर जनजाति है।
बर्बर जनजाति का मतलब बहुत ही वाइल्ड सी जो है ट्राइब हुआ करती थी, जो इनडिसिप्लिन थी, असभ्य जनजाति थी, जो वहां पर मार काट करती रहती थी, खाना बदोश थी, अपने राज्य को फैलाने के लिए इस तरीके से आगे बढ़ती रहती थी। तो ये मंगोल या सीथियन हुआ करते थे। किस रीजन में हुआ करते थे? तो अगर आप देखेंगे तो आपका जो सेंट्रल एशिया का रीजन है और कुछ रोमन एम्पायर का रीजन है, यहां तक पूरा का पूरा हुन्स फैले हुए थे। तो ये जो है पूरा क्षेत्र अगर आप देखेंगे तो इसके अंदर कौन रह रहे हैं? हुन्स रह रहे हैं। यहां से नीचे से अफ्रीका लग जा रहा है, ये रोमन साम्राज्य है, इस तरफ ये पर्सियन एम्पायर है, मतलब ये ईरान वाला रीजन है, ये ईरान दिख रहा होगा आपको, ये पर्सिया जो है ईरान को ही कहा जाता है। तो इस समय ये यहां पर हुआ करते थे। तो हुन्स जो थे, यहां पर एटिला नाम का एक बहुत बड़ा किंग हुआ करता था, जिसने पूरे इस रीजन पर अपना दबदबा बना के रखा हुआ था। अब देखिए क्या होता है कि लगभग ये हम बात कर रहे हैं कब की, ये हम बात कर रहे हैं लगभग 450 एडी के अराउंड की। तो लगभग ये बताया जाता है कि इस समय ये यहां आ गए थे दूसरी शताब्दी ईसा पूर्वी से, मतलब सेकेंड सेंचुरी बीसी से धीरे धीरे हुन्स क्या होने लगे, फैलने लगे। फिर क्या हुआ, इनकी दो ब्रांचेस हुई। यही जो हुन्स थे ये दो भाग में बट गए, एक चले गए रशिया की तरफ, रशिया में एक रिवर है जिसको वोल्गा रिवर कहा जाता है। तो एक हुन्स का जो आगे बढ़ना हुआ वो किस तरफ चले गए, तो वोल जो ये वोल्गा नदी है, वोल्गा रिवर के पास चले गए। दूसरे हुन्स जो थे, मतलब ये हुणों के अंदर एक तरीके से बंटवारा हुआ और एक हुण जो है वोल्गा जो रशिया की तरफ बढ़ रहे हैं और दूसरे हुन्स जो बढ़ते हैं वो आपका बढ़ते हैं ऑक्सस वैली की तरफ। ये ऑक्सस वैली कहाँ है, तो ये ऑक्सस घाटी जिसको कहा जाता है, जिसको ऑक्सस वैली भी कहा जाता है, ये कहाँ है, तो ऑक्सस वैली ये ईरान की तरफ आ गए। तो ऑक्सस वैली ये ईरान की तरफ बढ़े और जो ईरान वाली जो ब्रांच थी उसने इंडिया के ऊपर अटैक किया। तो पहले वो ईरान में थे, पहले पूरा का पूरा अगर हम बात करें सेंट्रल एशियन रीजन में हुआ करते थे। सेंट्रल एशियन से इनकी दो ब्रांचेस हो रही हैं, एक कहां हो रही है, तो एक वोल्गा रिवर के पास जा रहे हैं और दूसरी जो है वो कहां पर जा रहे हैं, तो दूसरा जो है ऑक्सस वैली की तरफ जा रहे हैं जो कि आपका ईरान के अंदर है। फिर क्या होता है, यहां से जो ब्रांच है दूसरी ऑक्सस वैली वाली, ये जो है ये किस तरफ आती है, तो ये इंडिया के सिंध की तरफ जो है अटैक्स करती है। तो फिर धीरे धीरे इन्हीं को जो हेप्थलाइट्स कहा जाता है या व्हाइट हुन्स कहा जाता है, वो हुन जो इंडिया की तरफ आए उनको क्या कहा गया, सफेद हुन या एफ्टिलाइट्स के नाम से इनको जाना जाता है। तो ये वर्ड आपको देखने मिलेगा, इनको हेप्थलाइट्स भी बोलते हैं या एफ्थलाइट्स भी, ये दोनों वर्ड्स मिलेंगे, या इन्हीं को सफेद हुन के नाम से भी जाना जाएगा। तो एक जनजाति समझ में आ रही है, एक बहुत बर्बर जनजाति या सभ्य जनजाति, इनडिसिप्लिन्ड है, वाइल्ड जो है ट्राइब है, जो कहाँ रहा करती थी सेंट्रल एशिया में। उन्हीं के दो ब्रांचेस हुए, एक वोल्गा रिवर की तरफ चले गए, एक ऑक्सस वैली की तरफ चले गए ईरान में, और वहां से ये किस तरफ बढ़ रहे हैं, तो ये बढ़ रहे हैं आपके इंडियन सब कॉन्टिनेंट की तरफ, भारतीय उपमहाद्वीप की तरफ बढ़े। तो ये जो अटैक्स है जो आपका फिफ्थ सेंचुरी में हुआ करता था, तो देखेंगे तो इस समय यहां पर कौन सा एम्पायर रूल कर रहा था, तो गुप्ता एम्पायर रूल कर रहा था। तो जब इनका अटैक हुआ तब इंडिया में कौन सा एम्पायर हुआ करता था, तो गुप्ता एम्पायर था। तो हुन्स इन्वेजन जो हुए हैं सबसे पहली बार वो 458 में हुए, फिर 466, 67 में हुए, और इस समय इंडिया पर जो रूल कर रहे थे वो कौन रूल कर रहे थे, गुप्त रूलर्स रूल कर रहे थे। गुप्त शासक जो थे वो यहां पर रूल करते थे। तो गुप्त रूलर्स में अगर हम बात करेंगे तो श्रीगुप्त हुए, घटोत्कच हुए, घटोत्कच के बाद चंद्रगुप्त फर्स्ट, समुद्रगुप्त, समुद्रगुप्त के बाद जो है चंद्रगुप्त सेकंड हुआ। समुद्रगुप्त के जो चंद्रगुप्त सेकंड है जिसको विक्रमादित्य है, इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक लेक्चर लिया हुआ है, आप वो भी देख सकते हैं। चंद्रगुप्त सेकंड के बाद जो है आया था कौन, कुमारगुप्त, जिसने नालंदा यूनिवर्सिटी बनाई थी। और उसके बाद एक रूलर बनता है 455 में। 455 के अराउंड एक रूलर बन रहा है जो 467 तक रहेगा। 455 से 467 के बीच में एक गुप्त रूलर रहता है जिसका नाम क्या रहता है, स्कंदगुप्त। तो जब गुप्त रूलर स्कंदगुप्त हुआ करता है 455 से 467 के बीच में, तभी किसका अटैक हो रहा है, हुन्स का इन्वेजन हो रहा है इंडिया में, जिनको हम White Huns कह रहे हैं या Ephthalites कह रहे हैं। तो उनका आक्रमण कब हुआ है, तो 458 में हुआ है। तो अगर 458 में हुआ होगा तो उस समय रूलर कौन होगा, उस समय जो रूलर होगा वो आपको समझ में आ रहा होगा कि कौन होगा उस समय, स्कंदगुप्त ही होगा, क्योंकि स्कंदगुप्त का जो टाइम पीरियड है वो 455 से 467 के बीच में, 455 से 467 के बीच में कौन शासन कर रहा है, स्कंदगुप्त कर रहा है। किसका बेटा है, कुमारगुप्त का बेटा है। तो ये बताया जाता है ये हुणों को एकदम कुचल कर रख देता है, ये उनको बुरी तरह से हराता है। तो उस समय जो है बताया जाता है कि 458 के अराउंड कौन आता है, तो गुप्ता एम्पायर में उस समय समुद्रगुप्त रूल कर रहा होता है 455 से 467 की तरफ। तो 458 वाला अटैक को पूरी तरह से कुचल कर रख देता है स्कंदगुप्त। इसके बाद इनका ही एक रूलर होता है जिसका नाम होता है तोरमाण। देखिए हुन्स के अंदर आपको दो बड़े रूलर मिलेंगे इंडिया के अंदर। एटिला एक रूलर था जो कि कहां था, सेंट्रल एशिया में उसका बहुत दबदबा हुआ करता था, बट इंडियन सब कॉन्टिनेंट की जगह पर जो नाम आएगा वो किसका नाम आएगा, तोरमाण का आएगा। जो तोरमाण था इसने सबसे पहले अटैक किया 458 में, असफल रहा, अनसक्सेसफुल रहा। किसने उजाड़ कर फेंक दिया, तो स्कंदगुप्त उस समय काफी मजबूत रूलर था और गुप्ता एम्पायर उस समय एकदम पीक पर हुआ करता था, तो इन्होंने इनको बुरी तरह से हराया।
ये वापस गए, सेना वेना जुटाई और उसके बाद वापस से आक्रमण करने के लिए स्टार्ट किया। फिर जो है 466 में इन्होंने वापस से अटैक किया। जब 466 में इनका सेकंड अटैक हुआ तो किसने फिर हराया इनको? फिर भी कौन होगा? स्कंदगुप्त। तो स्कंदगुप्त ने इनको दो बार हराया। रूलर कौन था? तोरमाण हुआ करता था। तो तोरमाण पहली बार आता है 458 में, तब बुरी तरह से हारता है किससे? स्कंदगुप्त से। तो गुप्ता रूलर है स्कंदगुप्त, तो गुप्त उनको हरा देते हैं। उसके बाद क्या होता है, तो उसके बाद ये 466 में, 466 ईस्वी में वापस से अटैक करते हैं। और जब ये वापस अटैक करते हैं तो फिर हरा देता है कौन? स्कंदगुप्त इनको हरा देता है। तो स्कंदगुप्त को कहा गया ये एक ऐसा रूलर हुआ जो इंडियन सब कॉन्टिनेंट में, या तो बोला जाए एशिया या यूरोप, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ये याद रख लीजिएगा, एशिया एवं यूरोप, एशिया और यूरोप में ऐसा कोई रूलर जिन्होंने हुन्स को हराया। क्योंकि देखिए आपको अभी मैंने बताया ये पूरा का पूरा सेंट्रल एशिया में हुआ करते थे, हुण एम्पायर इतना था, इन्होंने जो है ईरान में जाकर फिरोज को हराया, कुशांस को हराया, शख्स को हराया और धीरे धीरे ये इंडिया की तरफ अटैक करते हुए आगे बढ़ गए। बहुत ही ज्यादा बर्बर तरीके से ये जो है उजाड़ देते थे उन लोगों को। तो जब स्कंदगुप्त के साथ इनका सामना हुआ तो स्कंदगुप्त ने इनको हरा दिया। तो एक ऐसा रूलर आपसे एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछा जाएगा, which ruler had defeated the Huns in Asia and the Europe continent, तो ये एकमात्र रूलर कौन नाम आएगा? स्कंदगुप्त आएगा कि स्कंदगुप्त ने हुणों को हराया और उस समय जब वो बहुत ज्यादा स्ट्रांग हुआ करते थे, वो यूरोप में भी पताका अपनी फैला रहे थे और एशिया में भी फैला रहे थे, तब कौन से रूलर ने उनको अच्छा सामना दिया? तो वो था स्कंदगुप्त। तो देखिए स्कंदगुप्त कब तक रहेगा? 467 तक रहेगा। और गुप्ता एम्पायर अगर आप पढ़ते हैं तो गुप्ता एम्पायर में जो सबसे बड़े-बड़े रूलर या इंपॉर्टेंट रूलर्स हैं उनकी गिनती में आप कहां तक बात करते हैं? तो स्कंदगुप्त तक ही करते हैं, क्योंकि स्कंदगुप्त के बाद जितने रूलर्स हुए वो बहुत वीक रूलर्स हुए। चाहे बुद्धगुप्त की बात करें, चाहे विष्णुगुप्त की बात करें, चाहे कुमारगुप्त सेकंड की बात करें, ये सारे रूलर्स में वो दम नहीं था जो समुद्रगुप्त के समय हुआ करता था, चंद्रगुप्त सेकंड के समय हुआ करता था। कुमारगुप्त भी जो था वो स्ट्रांग हुआ करता था, बट ये जो था स्कंदगुप्त की जहां डेथ हो जाती है तो वहां धीरे धीरे ये वीक हो जाते हैं। तो फिर क्या करता है तोरमाण, तो अपना कंटिन्यूअस अटैक करता रहता है और धीरे धीरे ये इंडिया पर अपना जो राज्य विस्तार है वो और तेजी से करना स्टार्ट कर देता है। उसके बाद क्या होता है, तो तोरमाण जो होता है ये अपने कई तरह के सिक्के चलवाता है, इसके अलावा जो शिलालेख लिखवाता है, इंस्क्रिप्शंस राइटिंग्स कराता है और धीरे धीरे जो है ये अपना राज्य विस्तार करने लगता है। आपने एक बुक का नाम सुना होगा जो कलहण ने लिखी थी। कलहण ने एक ज्योग्राफिकल बुक लिखी है जिसका नाम है राज तरंगिणी। अगर कश्मीर का आपको इतिहास पढ़ना है या कश्मीर के बारे में समझना है तो वो बुक बहुत अच्छी है जिसका नाम है राज तरंगिणी। किसने लिखी है? कलहण ने। तो कलहण की बात करते हैं हम थोड़ी सी।
क्योंकि देखा जाए तो जब गुप्ता एम्पायर में स्कंदगुप्त की डेथ हो गई तो गुप्तास जो हो गए वो वीक हो गए, गुप्त साम्राज्य थोड़ा सा कमजोर पड़ने लगा, और जब वो कमजोर पड़ने लगे तो ये उन पर हावी होने लगे। तो तोरमाण के समय जो है इन्होंने राज्य विस्तार करना चालू किया। तो बताया जाता है 467 के बाद इनका दबदबा बढ़ने लगा। धीरे धीरे इन्होंने अफगानिस्तान तक तो जीत ही लिया था, अफगानिस्तान के बाद पंजाब वाला रीजन, कश्मीर में, क्योंकि कल्हण की राजतरंगिणी में भी तोरमाण का नाम आता है, तो इसलिए पता चलता है ये कश्मीर भी पहुंच चुके थे। कश्मीर के बाद अगर हम बात करें तो राजपूताना, मतलब पूरा राजस्थान में इनका दबदबा हुआ करता था, मालवा में, उत्तर प्रदेश में, पंजाब में, इन सारी जगहों पर धीरे धीरे ये हावी होते जा रहे थे। कौन? तोरमाण। तो तोरमाण ने जो है बहुत सारे रीजन्स को जीतना स्टार्ट कर दिया, क्योंकि पहले कुछ अटैक्स इसके अनसक्सेसफुल रहे due to the presence of the great Gupta empire and the ruler named as Skandagupta. तो स्कंदगुप्त के कारण they are unable to invade India in a very familiar way, लेकिन after the decline of the Skandagupta they were very feasible to attack on India. तो यहां से जो है पूरी तरह से तोरमाण की एंट्री होना चालू हो रही है। तोरमाण धीरे धीरे कौन कौन से रीजन जीत रहा है? पंजाब जीत रहा है, राजपूताना जीत रहा है, मालवा जीत रहा है, उत्तर प्रदेश जीत रहा है। और जो मैंने बताया राजतरंगिणी, ये एक बुक है जो किसके द्वारा लिखी गई है? कल्हण। कल्हण ने ये बुक लिखी है जिसका नाम है राजतरंगिणी। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम्स में ये क्वेश्चन आता है कि भाई कल्हण की किताब का नाम बताइए, तो कल्हण ने क्या लिखी है? राजतरंगिणी लिखी है। तो आप हिस्ट्री के अंदर बुक्स के ऊपर से क्वेश्चंस बहुत सारे आते हैं, तो उनको जरूर पढ़ा करिए। जैसे कि भाई ज्योग्राफिक बुक कौन सी है, तो ये ज्योग्राफिक मतलब किसी क्षेत्र के बारे में आपको जानकारी दे रही है। वहीं पे अगर हम बात करें सोमेश्वर थर्ड ने एक बुक लिखी थी मनोल्लास, वो भी बहुत रीजनल बुक थी। इसके अलावा कई बायोग्राफी होती है, कई जीवनी होती है, कई आत्मकथा होती है, तो अलग-अलग रूलर्स ने बुक्स लिखी है, अलग-अलग राइटर्स ने बुक लिखी है। तो कल्हण ने जो बुक लिखी है उसका नाम क्या है? राजतरंगिणी है। इसका फैक्ट जरूर याद रखेंगे। इसके अलावा ये किसका फॉलोवर था? तो he is the follower of Vishnu. देखिए सेंट्रल एशिया में, ईरान में, इराक में उस समय इस्लाम का जन्म नहीं हुआ था, तो ये जो जनजाति थी जब ये भारत में आई तो ये भारतीय धर्म को भी अपना लिया इन्होंने। तो याद रखेंगे किसका उपासक बन गया था? विष्णु का उपासक बन गया था, और एक टाइटल लिया महाराजा धीराज। और हिस्ट्री कहती है कि जो रूलर्स महाराजा धीराज का टाइटल लेता है वो कैसा होता है? वो एक इंडिपेंडेंट रूलर होता है, वो एक स्वतंत्र शासक होता है, तभी तो वो महाराजा धीराज कहलाता है। तो इसने क्या टाइटल लिया है? महाराजा धीराज का टाइटल लिया है, विष्णु का उपासक है, इसने विष्णु मंदिर बहुत सारी जगह पर बनवाए हैं। तो ये वैष्णविज्म का फॉलोवर था, क्योंकि देखा जाए तो ये जितनी भी जनजातियां हुआ करती थी ये इंडिया की नहीं थी। इंडिया आने के बाद, भारत आने के बाद भारत के धर्म को अपना लिया, भगवान विष्णु का उपासक था, बहुत सारे विष्णु मंदिर बनवाए, महाराजा धीराज का टाइटल लिया। अब देखिए मैंने आपको वहां पर बताया कि गुप्ताज इस समय क्या हो गए, गुप्ताज वीक हो गए।
तो गुप्ता वीक होने के बाद बताया जाता है कि मालवा के अंदर भी तो इसने जीता, मतलब राजतरंगिणी से कश्मीर जीता, राजपूताना मतलब आपका राजस्थान जीता, उत्तर प्रदेश के अंदर जो रीजन हुआ करते थे गुप्त को उनको धीरे धीरे दबाने लगा। और उसके बाद मालवा की भी हमने बात करी, पंजाब को भी इन्होंने जो है अपनी ओर कब्जा कर लिया था। हेन सैंग जो था एक चाइनीज ट्रैवलर है जिसकी बुक का नाम सुना होगा आपने, सी यू की नाम की एक बुक लिखी थी उसने। हेन सैंग की बात कर रहे हैं हम। हेन सैंग ने भी अपनी किताब में इनका बताया कि जो इनकी कैपिटल थी, इनकी एक कैपिटल तो क्या थी, सियालकोट हुआ करती थी। सियालकोट कहां पड़ता है, तो आज की डेट में सिंध जो पाकिस्तान वाला रीजन है वहां पर सियालकोट आता है। तो एक कैपिटल इनकी सियालकोट थी और दूसरा बामियान थी। बामियान जो है अगर आप देखेंगे तो अफगानिस्तान में आ जाता है। तो एक कैपिटल इनकी सियालकोट अफगानिस्तान में है, दूसरी कैपिटल इनकी सियालकोट में है, जो कि आपका एक बामियान अफगानिस्तान और एक सियालकोट जो उस समय का इंडिया ही हुआ करता था, उस समय ये सियालकोट थी, लेकिन अब वो वर्तमान में पाकिस्तान में वो रीजन आता है। तो सी यू की के हिसाब से हमें यह भी पता चलता है कि ये इंडिया में धीरे धीरे कब्जा करने लगे थे। अब देखिए इनका जो एक बहुत इंपॉर्टेंट इंस्क्रिप्शन है जिससे आपको दो तीन क्वेश्चंस और बन सकते हैं। इस एक शिलालेख की बात करते हैं जिसका नाम है एरन शिलालेख। एरन, इस एरन से इनके बारे में बहुत ज्यादा जानकारी मिलती है। तो अगर तोरमाण के बारे में सोर्स की अगर पूछा जाए कि भाई सोर्स क्या है इसका, तो इसका सोर्स आप, आप याद रखेंगे एरन इंस्क्रिप्शन है। ये एरन इंस्क्रिप्शन कहां पर है, तो मध्य प्रदेश के सागर में है, उसको देख लीजिए, वहां से एक इंपॉर्टेंट स्टोरी आपको पता चलेगी। ये एरन में जो था, एरन में बताया जाता है कि उस समय गुप्त यहां पर रूल कर रहे थे, गुप्ता रूलर यहां पर क्या करते थे, रूल करते थे। तो स्कंद गुप्त ने तो इनको हरा दिया था, लेकिन जब ये अटैक करता है किस पे, मालवा रीजन पे, तो उस समय यहां पर कौन रूल कर रहा होता है, गुप्त रूलर बुद्ध गुप्त का यहां पर रूल चल रहा होता है। तो बुद्ध गुप्त जो होता है, सॉरी भानुगुप्त जो होता है वो यहां पर रूल कर रहा होता है। क्या नाम है इसका, भानुगुप्त। तो भानुगुप्त रूल कर रहा होता है। तो यहां पर क्या होता है कि तोरमाण आता है, तोरमाण आने के बाद तोरमाण यहां पर किसको डिफीट कर देगा, भानुगुप्त को डिफीट कर देगा। और भानुगुप्त का एक सामंत होता है, भानुगुप्त का एक सामंत होता है, क्या नाम है इस सामंत का, गोपराज है। तो एक सामंत है जिसका नाम क्या है, गोपराज है, जो किस रीजन में रहा करता है, तो ये पूरा का पूरा ईस्टर्न मालवा का जो रीजन हुआ करता है वहां पे रहा करता है ये। तो बुद्ध भानुगुप्त जो है, भानुगुप्त एक गुप्त रूलर है और मैंने आपको बताया स्कंदगुप्त तक गुप्त काफी मजबूत हुआ करते थे, लेकिन जैसे ही डिक्लाइन हो रहा है किसका, जैसे ही डिक्लाइन हो रहा है स्कंदगुप्त का, भानुगुप्त इतना स्ट्रांग रूलर नहीं था। तो भानुगुप्त जो था उसका एक सामंत था जो ईस्टर्न मालवा वाले रीजन में रहा करता था, जिसका नाम था क्या, गोपराज। तो गोपराज की लड़ाई हो जाती है किसके साथ, तोरमाण के साथ होती है। और तोरमाण से जब लड़ाई होती है इसकी तो क्या होता है, तो तोरमाण हरा देता है गोपराज को और गोपराज की मृत्यु हो जाती है इस युद्ध में। तो ये पूरा का पूरा ईस्टर्न मालवा रीजन इनके कब्जे में आ जाता है। तो पूरा ईस्टर्न मालवा किसके कब्जे में आ रहा है, गोपराज के पास आ रहा है। और गोपराज कौन है, भानुगुप्त का ही एक सामंत है, एक फ्यूडल है, एक वेसल है, जो उसने यहां पर बिठा के रखा था। तो इस तरीके से मालवा जीत जाता है। मालवा का कौन सा भाग, पूर्वी मालवा इसके पास आ जाता है। और जब वो गोपराज को मार देता है तो गोपराज जब मर जाता है तो गोपराज के साथ क्या होता है, तो गोपराज के साथ यह बताया जाता है कि गोपराज की जो पत्नी होती है वो सती हो जाती है उसी के साथ। तो सबसे पहले जो सती का एविडेंस मिला है, सती एविडेंस बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है ये, याद रखेंगे कि जो सबसे पहले सती का जो साक्ष्य मिल रहा है, सती के जो एविडेंसेस मिल रहे हैं वो कहां से मिल रहे हैं, तो सबसे पहले जो सती का एविडेंस मिल रहा है वो एरंड से मिल रहा है। एरंड इंस्क्रिप्शन जो था, एरंड इंस्क्रिप्शन से हमको क्या पता चला, तो एरंड इंस्क्रिप्शन से बताया जाता है कि हमें सबसे पहले सती के एविडेंसेस मिले। सती के साक्ष्य किसमें मिले हैं, तो एरन अभिलेख से मिले हैं जो तोरमाण का है। उसमें बताया गया कि इसने किस पर अटैक किया था, भानुगुप्त पे अटैक किया था। तो उसका जो सामंत था जिसका नाम गोपराज था वो इसमें मर गया और उसके मरने के बाद उसकी पत्नी जो है, उसकी वाइफ जो है सती हो जाती है। और इस सती का अकाउंट सबसे पहली बार इंडियन हिस्ट्री में कहां देखने मिलता है, तो एरन इंस्क्रिप्शन में मिलता है। तो एरन इंस्क्रिप्शन से बहुत सारी इंफॉर्मेशन किसके बारे में पता चलती है, तो पता चलती है आपकी तोरमाण के बारे में जो एक हुन रूलर था। तो आपको बात समझ में आ रही होगी कि भाई ये किसको हरा दे रहा है, तो ये इस वाले रीजन में पूरा कब्जा कर ले रहा है और गोपराज को हरा दे रहा है। और ईस्टर्न मालवा, पूर्वी मालवा जो है इनके पास आ जा रहा है, ईस्टर्न मालवा गुप्त हार जा रहे हैं। तो देखिए अब गुप्त थोड़े से वीक होने लगे, तभी तो हार रहे होंगे। तो ईस्टर्न मालवा पे पूरा कब्जा हो जाता है किसका, तोरमाण का। अब तोरमाण चाहता है कि कौन से रीजन पर कब्जा करे, पश्चिमी मालवा पर भी करे, आपका वेस्टर्न मालवा वाले रीजन पर भी करे। लेकिन होता क्या है, यहां पर एक रूलर रूल कर रहा होता है जिसका नाम होता है प्रकाश धर्मा। यहां पर एक रूलर रूल कर रहा है जिसका नाम क्या है, प्रकाश धर्मा। तो प्रकाश धर्मा से लड़ाई होती है फिर किसकी, तोरमाण की। तो तोरमाण अब लड़ेगा, ईस्टर्न मालवा तो जीत चुका है, ईस्टर्न मालवा के बाद अब बढ़ेगा ये वाले रीजन पर, वेस्टर्न मालवा। और वेस्टर्न मालवा पर कौन रूल कर रहा है, तो प्रकाश धर्मा रूल कर रहा है। लेकिन प्रकाश धर्मा क्या करता है, तो इसको बुरी तरह हराता है। तो तोरमाण यहां पर प्रकाश धर्मा से हार जाता है। ये कौन सी डायनेस्टी का रूलर है, तो इसी को बोला जाता है औलिकर डायनेस्टी। औलिकर डायनेस्टी औलिकर वंश ये मालवा का बहुत ही इंपॉर्टेंट डायनेस्टी है, जिसने मालवा वाले रीजन, जो मंदसौर वाला जो रीजन है, जिसको कहा जाता है मंदोदरी का जो घर हुआ करता था। रावण के बारे में आपने सुना होगा, और रावण की ही जो पत्नी थी उसका नाम मंदोदरी था। वो मंदोदरी जिस रीजन से आती है उसी को कहा जाता है मंदसौर। उस मंदसौर जगह में जो है एक बहुत बड़ी डायनेस्टी रूल करती थी जिसका नाम था क्या, औलिकर डायनेस्टी। और वहां का रूलर कौन था, प्रकाश धर्मा। तो प्रकाश धर्मा किसको हरा देता है, तो प्रकाश धर्मा तोरमाण को हरा देता है। और तोरमाण हराने के बाद इनके पास वेस्टर्न मालवा आता है क्या, तो वेस्टर्न मालवा ये लोग जीत नहीं पाते। तो वेस्टर्न मालवा नहीं जीतने के कारण ये जो है इस रीजन से जाता है बनारस। बनारस जो आपका आज की डेट में वाराणसी है, तो बनारस में जाने के बाद इसकी वहीं पर डेथ हो जाती है। तो ये सबसे पहले यहां अटैक करता है, यहां अटैक करने के बाद गोपराज को हरा देता है। गोपराज कौन है, तो भानुगुप्त का ही सामंत है। तो गुप्तों को हराने के बाद पूर्वी मालवा इनके हाथ में आ जाता है। वेस्टर्न मालवा पर कब्जा करना चाहते हैं, बट वहां पर औलिकर डायनेस्टी रूल कर रही होती है। मंदसौर वाला रीजन जो है बहुत फेमस है, और प्रकाश धर्मा इनको हरा देते हैं। इसके बाद ये जाते हैं बनारस, वाराणसी, और वहां पर ये जो है हार जाते हैं, मतलब हार क्या, इनकी मृत्यु हो जाती है वहां पे, तो वहां पे उनकी डेथ हो जाएगी। तो प्रकाश धर्मा के बारे में ये याद रखेंगे कि प्रकाश धर्मा से हारने के बाद ये कहां चले गए थे, तो ये चले गए थे कहां पर, ये चले गए थे बनारस। तो कई इतिहासकारों ने तो ये कहा है कि भाई इनकी 515 एडी में, 515 ईस्वी में किसकी डेथ हो गई, तो 515 एडी में ईस्वी में मर जाता है कौन, तोरमाण। तो तोरमाण की मृत्यु हो गई थी 515 में। लेकिन एक, एक और हिस्टोरियन है जिनका नाम है विंसेंट आर्थर स्मिथ, जिनको हम वी ए स्मिथ का, कहते हैं। वी ए स्मिथ का कुछ अलग मानना है, उनके हिसाब से इसकी डेथ 502 में हुई है। बाकी सब इतिहासकार मानते हैं इसकी डेथ 515 में हुई है। तो ये थोड़ा सा डिबेट की बात है कि भाई अलग-अलग हिस्टोरियंस अलग-अलग डेट बताते हैं। तो आपको समझ नहीं आ रहा होगा इन्होंने क्या जीत लिया, इन्होंने ईस्टर्न मालवा जीत लिया है, वेस्टर्न मालवा जीत नहीं पाए। बाद में जाकर बनारस में डेथ हो जाती है। अब डेथ होने के बाद जो आपका रूलर है, क्या नाम है इसका, तोरमाण। तोरमाण के बाद इसका जो बेटा है जिसका नाम है मिहिरकुल, उसको गद्दी मिलती है। तो ज्यादातर इतिहासकार यही बता रहे हैं कि 515 में गद्दी किसके पास आ जा रही है, मिहिरकुल के पास आ जा रही है। लेकिन विंसेंट आर्थर स्मिथ जो है उनका कहना क्या है कि 502 एडी में आ रही है। तो ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है, याद रखेंगे। अब देखिए मिहिरकुल, मिहिरकुल किसका बेटा है, तोरमाण का है। तो ये भी क्या करता है, ये भी अपना पूरा का पूरा अटैक करने के लिए ट्राई करता रहता है। तो इसके बारे में बताया जाता है कि ये अफगानिस्तान का रीजन इसके पास होता है, पंजाब का रीजन इसके पास होता है, इनकी कैपिटल तो सियालकोट ही है। तो हेन सैंग ने इसका नाम भी लिया है। हेन सैंग जो मैंने आपको चाइनीज ट्रैवलर बताया, जिसका नाम क्या था, हेन सैंग। तो हेन सैंग ने किसका नाम लिया है, मिहिर कुल का नाम लिया है।
किस बुक में लिया है? तो इसी की बुक मैंने अभी आपको बताई थी, सी यू की। सी यू की किसकी बुक है? तो हेन सैंग की है। ये चाइनीज ट्रैवलर है जो हर्षवर्धन के समय आया था। तो इसने जो है बहुत सारी इंफॉर्मेशंस दी हैं किसके बारे में, हुन्स के बारे में। तो मिहिर कुल रूलर बन रहा है 515 में और इनकी कैपिटल क्या है, सियालकोट है। ये हमको इससे भी कंफर्म होता है। तो इनके पास अफगानिस्तान, पंजाब, राजपुताना और मालवा तो थे ही, क्योंकि पूर्वी मालवा तो जीत चुके हैं, पश्चिमी मालवा नहीं जीत पाए थे। तो ये जो है आपके पास मालवा वाला रीजन। इसके अलावा कैपिटल में याद रखेंगे क्या है, सियालकोट है। इनकी एक राजधानी जो है वो क्या है, सियालकोट है। ये आपको अच्छे से पता होनी चाहिए कि इनकी कैपिटल का नाम क्या है, सियालकोट है। और एक मैंने बताया अफगानिस्तान में बामियान वाला रीजन भी इनके पास था। इसके अलावा देखिए यहां से ये जो फॉलोवर थे ये किसके फॉलोवर थे, तो ये हिंदुइज्म को मान रहे थे। और हिंदुइज्म को मानने के साथ साथ उस समय जो बौद्ध धर्म भारत में फैल रहा था उसके बड़े ये जो है अपोजर थे। तो इन्होंने बौद्ध जो नालंदा विश्वविद्यालय को कहा जाता है कि उसको बख्तियार खिलजी ने बाद में जलवाया था, बीच में जो है उसका कई बार डिस्ट्रक्शन हुआ, तो उन डिस्ट्रक्शंस में एक डिस्ट्रक्शंस मिहिर कुल ने भी किया। इनको बौद्ध धर्म के लोग अनुयायी पसंद नहीं आते थे। ये बौद्ध धर्म की जितनी भी विहार हुआ करते थे, मोनेस्ट्रीज हुआ करती थी, स्तूप हुआ करते थे। अशोक ने चौरासी हजार स्तूप बनवाए इंडिया में, 84,000 स्तूप थे अशोक के। लेकिन आज अगर आप ढूंढने जाएंगे तो पूरे 84,000 नहीं मिलेंगे, कुछ हजारों में ही बचे हुए हैं। तो उनमें भी देखा जाए तो कुछ सौ में ही आपको अच्छी स्थिति में आज की डेट में देखने मिलेंगे। तो बहुत सारे जो बुद्धिस्ट बोला जाए मॉन्यूमेंट्स हुआ करते थे, विहार हुआ करते थे, मोनेस्ट्रीज हुआ करती थी जिनमें बौद्ध भिक्षु रहा करते थे, इन सारी चीजों को उजाड़ना चालू किया। तो इसको बौद्धों का संहारक कहा जाता है। He was the Mihirakula was the destroyer of Buddhist. तो ये जो है बुद्धिज्म का जो है मिहिरकुल बौद्धों का संहारक था। इसने बहुत सारे जो है बौद्ध जो स्तूप थे, बौद्ध भिक्षु थे, उनको मरवाया है। तो ये मिहिरकुल के बारे में ये याद रखेंगे। कट्टरता जो हिंदुस्तान में आई, देखा जाए तो यहाँ के इफेक्ट्स भी हम थोड़े से डिस्कस करेंगे, लेकिन यहाँ पर मैं एक पॉइंट जोड़ रहा हूं कि इंडिया के अंदर अगर पूछा जाए कि किसके आने के कारण जो पहले यहां पर जो भारतीय थे जिनको काफी पवित्र कहा जाता था, आर्य कहा जाता था, जो बहुत ही चीजों को लेकर चलते थे, देखा जाए तो देखिए हिंदू धर्म के अंदर जो भी बुराइयां थी उनको बदलने के लिए जो है कई धर्म उत्पन्न हुए। बताया जाता है कि जो फिफ्थ सिक्स सेंचुरी बीसी में जैनिज्म आया, बुद्धिज्म आया, चारवाक आया, आजीविका सेक्ट्स आया, ऐसे कई धर्म उत्पन्न हो गए थे। बताया जाता है कि जब कास्टिज्म, वैदिक काल में जब कास्ट सिस्टम आया था, जातिवाद हुआ था, तो उसके बाद लोगों में कंफ्यूजन आया था और मोर देन 62 रिलीजियंस हो गए थे, बासठ से ज्यादा धर्म उत्पन्न हो गए थे। तो बासठ से ज्यादा धर्म उत्पन्न होने के बावजूद भी देखा जाए तो लोग अलग-अलग धर्मों को तो उस समय मान रहे थे, तो उनमें से बौद्ध धर्म और जैन धर्म आज भी चलते हैं। तो देखा जाए तो बौद्ध धर्म महावीर ने और गौतम बुद्ध ने कई तरह की जो पहले से पॉलिसीज थी उनका विरोध किया था, मतलब हिंदू धर्म की कई कुरीतियों को बताया था, लेकिन ऐसा नहीं था कि हिंदू धर्मों ने इन लोगों को मार दिया। गौतम बुद्ध ने भी कई तरह की जो है कमियां निकालकर बताई, लेकिन उन चीजों को फॉलो किया गया, सोसाइटी ने उसको एक्सेप्ट किया।
महावीर ने भी बहुत सारी चीजें ऐसी बताई, दूसरा एक पाथ दिखाया, उसको भी लोगों ने फॉलो किया, लेकिन लोगों ने इनके तरफ हिंसा नहीं करी। वहां पर देखिए उस समय तक जो काल था, उस समय जो है बहुत सारी चीजें होती थी कि लोगों के मतभेद हुआ करते थे, मनभेद नहीं हुआ करते थे कि मतलब दो लोग एक विचारधारा के नहीं है तो एक दूसरे को मार डालो। लेकिन बोला जाता है कि भारत के अंदर ये हिंसा, हिंसक प्रवृत्ति, ये कट्टरता, ये सारी चीजें कब से आई? तो आपका हूणों से आई। उससे पहले लोग एक्सेप्ट करते थे अगर कोई कमी है तो उसको चेंज किया जाएगा। लेकिन ये आपको क्वेश्चन मेंस राइटिंग में आए कि व्हाट आर द इफेक्ट्स या इंपैक्ट्स ऑफ द हुन इन्वेजन। तो हूणों के आ, आने के बाद भारत के लोगों के अंदर जो नैतिकता थी उसमें पतन आया, उनकी जो मोरालिटी थी वो डिक्लाइन कर गई। दूसरा, जो हिंदू धर्म में लोग हुए थे वो कट्टर होने लगे, वो बहुत ज्यादा कैसे होने लगे, बहुत ज्यादा कट्टरता का जो है सपोर्ट करने लगे। किन के अटैक्स के बाद? मिहिरकुल। तो इन जनजातियों के ऐड होने से, क्योंकि इन लोगों ने हिंदू धर्म अपना लिया, तो इनके अपनाने के बाद ये जो चीज आती है ये इनके इफेक्ट्स में लिखी जाती है। तो याद रखेंगे इन्होंने किसका डिस्ट्रॉय किया, बुद्धिज्म के ये डिस्ट्रॉयर थे, बुद्धिस्ट जो बहुत सारी चीजें इन्होंने डिस्ट्रॉय करी। अब देखिए इनके पास पूर्वी मालवा तो आ चुका था, अब इनको फिर जीतना था पश्चिमी मालवा। तो अब अगर हम बात करें तो ये जो पश्चिमी मालवा वाला रीजन है, यहां पर प्रकाश धर्मा ने तो किसको हरा दिया था, तोरमान को हरा दिया था। इसके बाद प्रकाश धर्मा के बाद एक रूलर आया था जिसका नाम था यशोधर्मन। ये बहुत इंपॉर्टेंट रूलर है यशोधर्मन, विष्णु धर्मन पूरा नाम है इसका, यशोधर्मन विष्णु धर्मन। ये यशोधर्मन विष्णुधर्मन कहां पे हुआ करता था? तो ये ओलिगर डायनेस्टी का रूलर था। कब? जब प्रकाश धर्मा के बाद, क्योंकि तोरमान ने इससे अटैक किया था, प्रकाश धर्मा ने उसको हरा दिया था, और फिर तोरमान की डेथ के बाद मिहिरकुल आ गया। तो मिहिरकुल के बारे में हमने देख लिया। तो मिहिरकुल जो है ये वाले रीजंस पर तो जीत जा रहा है, लेकिन क्या करता है, ये जाता है गुप्तों को हराने, क्योंकि गुप्त जो मगध में रहा करते हैं, इसकी एक फाइट गुप्त के साथ होती है फेमस, और दूसरी फाइट जो होती है वो मालवा के रूलर, मतलब वेस्टर्न मालवा। देखिए ईस्टर्न मालवा तो ये जीत चुके हैं, तो एक फाइट गुप्त से लड़ेंगे, एक वेस्टर्न मालवा से लड़ेंगे। तो जो गुप्त रूलर था जिसका नाम क्या था, बलादित्य, उससे इसकी एक फाइट होती है। तो बताया जाता है मिहिरकुल जो होता है वो किसको हरा देता है, बलादित्य को हरा देता है। बलादित्य कौन होता है, एक गुप्त शासक होता है। तो गुप्त इस समय काफी वीक हो चुके हैं, ये याद रख लीजिए, गुप्त रूलर इस समय क्या है, काफी वीक हो चुके हैं। तो मिहिरकुल किसको हरा दे रहा है, तो मिहिरकुल हरा दे रहा है बलादित्य को। मगध पर जीतकर ये वापस से अटैक किस पे करता है, यशोधर्मन विष्णुधर्मन पर। यशोधर्मन विष्णुधर्मन ये पूरा ही एक नाम है, इसका बहुत ही फेमस एक इंस्क्रिप्शन है जिसको क्या कहा जाता है, दशपुर इंस्क्रिप्शन। इसी का एक फेमस इंस्क्रिप्शन है जिसको दशपुर इंस्क्रिप्शन कहा जाता है। और मैंने आपको बताया ये मंदसौर का ही पुराना नाम मिलेगा आपको, दशपुर। दशपुर किसका पुराना नाम है? मंदसौर का है। और ये जो है प्लेस काफी फेमस रही हिस्ट्री में भी, रावण से भी जुड़ा हुआ इतिहास मैंने आपको बताया। तो ये दशपुर इंस्क्रिप्शन में किसके बारे में दिया है? यशोधर्मन के बारे में दिया है। तो यशोधर्मन जो है, बलादित्य तो हार जा रहा है किससे? मिहिर कुल से। लेकिन मिहिर कुल के हारने के साथ साथ मिहिर कुल इसको हरा दे रहा है, लेकिन यशोधर्मन विष्णुधर्मन किसको हरा दे रहा है? तो वो मिहिर कुल को हरा दे रहा है। तो मिहिर कुल हार जाता है किससे? मिहिर कुल हार जाता है यशोधर्मन विष्णुधर्मन से। तो ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया एग्जाम्स में कि भाई ऐसा कौन सा रूलर था कि जिसने मालवा का ऐसा रूलर जिसने मिहिरकुल को भी हरा दिया, क्योंकि मिहिरकुल किसको हरा रहा था? मिहिरकुल हरा रहा था तो इसको बलादित्य को, मतलब गुप्तों को हराने में वो सक्षम थे। लेकिन उस समय एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डायनेस्टी उभर कर आती है जो ओलिकर डायनेस्टी है। इस ओलिकर के बारे में आप पढ़ेंगे तो ये भी पता चलता है ये गुप्तों के ही सामंत थे, बाद में आजाद हो गए थे। गुप्तों ने अपने अपने अलग, देखो गुप्त रूलर्स में पढ़ोगे तो उनके एडमिनिस्ट्रेशन में एक सिस्टम आता है जिसको डिसेंट्रलाइजेशन कहा जाता है, विकेंद्रीकरण। ये अपने सामंत बनाना चालू कर दिए थे, जिनको गोप्ता कहा जाता था या उपपरिक महाराज कहा जाता था, भोगपति, ये सारे नाम इन्होंने ही दिए हैं। तो इन्होंने ओलिकर को भी अपना एक क्या बनाया था, सामंत बनाया था। लेकिन जब गुप्त वीक होने लगे तो सामंत आजाद हो गए। तो ये आजाद होने के बाद इतने मजबूत हो रहे हैं, ये किसको हरा दे रहे हैं? मिहिर कुल को हरा दे रहे हैं। तो मिहिर कुल हार जा रहा है किससे? तो मिहिर कुल हार जा रहा है यशोधर्मन विष्णुधर्मन से, लेकिन हरा दे रहा है किसको? बलादित्य को, जो कि कौन था? तो बलादित्य को हराने वाला, बलादित्य कौन है? गुप्त रूलर है। एक फैक्ट याद रखेंगे। इसके अलावा एक चीज है जिससे इसके फैक्ट पता चलते हैं, उसको कहा जाता है ग्वालियर प्रशस्ति। जैसे आप समुद्रगुप्त का पढ़ेंगे तो उसकी प्रयाग प्रशस्ति बहुत फेमस है, ऐसी मिहिरकुल के बारे में जो आपका ग्वालियर इंस्क्रिप्शन है वहां से जानकारी मिलती है। जैसे तोरमाण के बारे में कौन सा इंस्क्रिप्शन इंफॉर्मेशन दे रहा है, एरन का इंस्क्रिप्शन दे रहा है, वैसे ही आप अगर मिहिरकुल के बारे में देखेंगे तो मिहिरकुल के बारे में जो इंफॉर्मेशन मिल रही है वो ग्वालियर से, ग्वालियर प्रशस्ति से मिल रही है, ग्वालियर इंस्क्रिप्शन से मिल रही है। और इसमें इसने खुद को क्या लिखवाया है, तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है जो लगती तो नहीं है, मतलब इसने लिखवा, जैसे अपने बारे में कुछ लिखवाना है तो आप कुछ भी लिखवा लीजिए, तो इसने भी अपने बारे में ऐसा ही लिखवाया है। इसने उसमें लिखवाया है कि ये पृथ्वी का स्वामी है, सारी पृथ्वी जीत चुका है ये, ऐसा इसने जो है लिखवाया है कि he is the lord of earth, ये जो है पृथ्वी का स्वामी है। ऐसा किस में मिलता है? तो ये मिल जाता है आपका ग्वालियर के प्रशस्ति में। तो ये चीज याद रखिए। तो ग्वालियर जो है, ग्वालियर प्रशस्ति के अंदर इसने अपने आप को क्या बताया? तो ग्वालियर प्रशस्ति में इसने अपने आप को पृथ्वी का स्वामी बताया, लेकिन देखने तो नहीं मिलता क्योंकि यशोधर्मन से ही हार गया था। और धीरे धीरे इसके बाद कोई भी हुन्स रूलर बहुत ज्यादा फेमस नहीं हुए हैं। तो इसके बाद जो है जब राजपूत का उदय हुआ तो उन्होंने पूरी तरह से विनाश करके रख दिया हुणों का। तो राजपूत के पास जो है आपको कोई भी हुन्स नजर नहीं आएंगे। तो ये गुप्त के बाद जो रीजन था जिसमें आपका गुर्जर प्रतिहार हुए और फिर कई राजपूत रूलर्स का उदय हुआ, इस टाइम पर ही आपको हुन्स का नाम सुनाई देता है। तो हुन्स इनको हरा देते हैं।
ग्वालियर प्रशस्ति में राजा भोज के बारे में भी है क्या? देखो ये जो है ग्वालियर प्रशस्ति जो है वो ये इनिशियल वाली है, क्योंकि देखा जाए तो राजा भोज इससे 500 साल बाद होंगे। ये जो जब लिखा गया था ये अराउंड 515 के, के पास है, और राजा भोज का टाइम पीरियड पढ़ोगे तो आप 1020, 1030 में वो बहुत ज्यादा प्रोमिनेंस पे आए थे, तो पूरा 500 साल का डिफरेंस है। परमार बाद में आए हैं और उससे पहले तो पूरी तरह से हुंस खत्म ही हो गए थे। मतलब जब गुर्जर प्रतिहारी आ गए थे, हर्षवर्धन ने भी बहुत जो है बुरी तरह से हुणों को हराया था और इनके जो बाद के जो भी वीक रूलर्स थे उनको पूरी तरह से हटाकर रख दिया था। तो ये याद रखेंगे। तो आज के लेक्चर में हमने क्या-क्या देख लिया, तो हमने सबसे पहले हुंस कहां से आए उसकी बात करी कि हुण पहले सेंट्रल एशिया में रहते थे, फिर उनकी दो ब्रांचेस हुई, एक वोल्गा रिवर रशिया में चली गई, दूसरी कहां चली गई ऑक्सस वैली में। ऑक्सस वैली के बाद ये इंडिया में आए, इन्हीं को Ephthalites या White Huns कहा गया। उस समय गुप्त रूलर्स रूल कर रहे थे। स्कंदगुप्त ने इनको दो बार हराया। स्कंदगुप्त को एशिया और यूरोप में जीतने वाला रूलर कहा जाता है। उसके बाद जब गुप्त वीक हो गए तो तोरमाण हावी होने लगा। उसने ईस्टर्न मालवा के रूलर जो था वहां का, जो गुप्त रूलर थे जिसमें गोपराज को बिठाया गया था, गोपराज को मार दिया था, और पहला सती का जो एविडेंस है वो हमें सागर इंस्क्रिप्शन से देखने मिलता है। उसके बाद वो जो है मालवा के वेस्टर्न मालवा पर प्रकाश धर्मा को हराने की कोशिश करता है, हार जाता है, बनारस में जाकर डेथ होती है, मिहिरकुल राजा बनता है। अफगानिस्तान, पंजाब, उत्तर प्रदेश और आपका ये जो मालवा वाला रीजन है सारा कब्जा करता है और सियालकोट को अपनी कैपिटल बनाता है। बुद्धिस्ट जितने भी स्मारक होते हैं उनको तोड़वाता है। उसके बाद उसका एक लड़ाई बलादित्य से होती है, बलादित्य को हरा देता है, लेकिन जो है मालवा के रूलर यशोधर्मन विष्णु धर्मन से हार जाता है। इसके बारे में दिया गया है दसपुर इंस्क्रिप्शन में। इसके अलावा इसने अपने सारी बातें किसमें लिखी हैं, तो ग्वालियर प्रशस्ति में लिखी है, और ग्वालियर प्रशस्ति में खुद को क्या बोल दे रहा है, तो पृथ्वी का स्वामी कह दे रहा है। आ, कई देखिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा है आयुष ने। आयुष देखो ये एक बहुत ही ज्यादा कंफ्यूजन होता है, कई बुक्स ऐसा कहती हैं कि मिहिर कुल स्कंदगुप्त के समय, लेकिन आप स्कंदगुप्त का टाइम पीरियड उठाकर देखोगे और विंसेंट आर्थर स्मिथ ने भी इस चीज को वेरीफाई किया, मतलब जो हमारी ऑथेंटिक हिस्ट्री की बुक्स हैं उसमें यह कहा जाता है कि तोरमाण जो था स्कंदगुप्त के ही समय था, मिहिर कुल तो बहुत बाद में हुआ। मान लिया जाए देखिए फोर सिक्सटी सेवन, 455 में जो है आपका रूलर कौन बन जा रहा है, तो 455 में रूलर बन जाता है आपका स्कंदगुप्त। ये बहुत कॉमन डाउट है, मेरे हर स्टूडेंट को ये डाउट आता है, वो गूगल से सर्च करके लाते हैं कि सर इसका मिहिर कुल जो है वो उसकी लड़ाई हुई थी स्कंदगुप्त से। ये कंफ्यूजन बहुत ही कॉमन है, तो कोई गलती नहीं है इसमें। देखो यहां से समझो 455 में हुआ स्कंदगुप्त, और अगर हम बात करेंगे 515 में रूलर ये बना था। अगर आप यशोधर्मन का भी टाइमलाइन दिखा देखोगे तो वो 540 के अराउंड हुआ है। तो ऐसा तो नहीं होगा कि भाई अगर ये इस, इसका जो टाइम पीरियड है 540 45 तक ये देखने मिलता है, तो मतलब अगर ये सौ साल भी जिंदा रहा हो, अगर हम मान लेते हैं, तो एकदम पैदा होते ही स्कंदगुप्त से लड़ना चालू कर दिया होगा, ऐसा नहीं है। तो बहुत सारी टाइमलाइन में ये दिखा लिया, मतलब उसमें देखो लिखा हुआ है ऐसा बुक्स में कि इनकी लड़ाई गुप्त से हुई थी, इसलिए कई बुक्स में ऐसा लिख दिया है कि इसकी लड़ाई जो है मिहिर कुल की लड़ाई स्कंदगुप्त से ही करवा दी है। लेकिन अगर आप देखेंगे कि गोपराज जो था, गोपराज मतलब दो तीन फैक्ट से मैं बता रहा हूं, गोपराज किसके बाद हुआ है? गोपराज जो सामंत बना है वो तोरमाण के समय ही था, तो गोपराज सामंत बनाया गया स्कंदगुप्त के बाद, क्योंकि देखिए यहां से एक फैक्ट आपका क्लियर हो जाएगा, ये जो मैंने पढ़ाया है, देखिए तोरमाण के समय ही हुआ है भानुगुप्त, और भानुगुप्त किसके बाद रूलर बना होगा? भानुगुप्त बना होगा स्कंदगुप्त के बाद ही बना है, और उसी का जो मंत्री है गोपराज है। तो भानुगुप्त को हरा क्यों रहा है तोरमाण? क्योंकि स्कंदगुप्त जिंदा नहीं है, तो उसका बेटा कहां से आएगा? इसलिए ये कंफ्यूजन से आप कंफ्यूज मत होइएगा कि भाई स्कंदगुप्त और मिहिर कुल कभी भी आपस में नहीं लड़े। लड़ाई किसकी हुई है? तोरमाण की और स्कंदगुप्त की हुई है दो बार, और उसके बाद जो तीसरी लड़ाई हुई थी वो भानुगुप्त किससे हुई थी, जिसमें इसने गोपराज को हरा दिया था। तो ये चीज पता चल गई, वेस्टर्न मालवास के हर रूलर ने तोरमाण को हराया, मतलब हूणों को हराया। तोरमाण को पहले प्रकाश धर्मा ने हराया, बाद में यशोधर्मन विष्णु धर्मन ने हराया, बट गुप्त ने इनसे जीत लिया था, जिसमें हमने बात करी थी कि बलादित्य को इन्होंने हरा दिया था। कौन सा इंस्क्रिप्शन है? तो ग्वालियर इंस्क्रिप्शन है। ये चीज आप याद रखेंगे। स्ट्रैटेजी पे मैं थोड़ी देर में बात करता हूं। हम लोग जो भी स्टूडेंट्स हैं मेरे साथ, मैं उनको आ, जो भी आपका अपकमिंग exam है उसके लिए बताता हूं। पहले ये टॉपिक थोड़ा सा हम पढ़ लें, उसके बाद आपके क्वेश्चंस मैं ले लूंगा। What is the position of womens during Huns period, इस पे भी डिस्कस कर रहे हैं। तो यहां तक चीजें आप लोगों को क्लियर है, जो रूलर्स तक की बात है उसको कमेंट सेक्शन में कंफर्म करिए। फिर हम इसके इफेक्ट्स की बात करेंगे, तो हम वुमेन्स की भी बात करेंगे, सोशल इंपैक्ट्स की भी बात करेंगे, पॉलिटिकल इंपैक्ट्स की भी बात करेंगे और इकोनॉमिक इंपैक्ट्स की भी बात करेंगे। तो यहां तक प्लीज मेरे को जितने भी स्टूडेंट्स हैं वो बताइए, मिहिर कुल तक आपको क्लियर है कि नहीं है? Please let me know. तो हम आगे बात करेंगे किसकी, इफेक्ट्स की। तो देखिए इफेक्ट्स में अगर हम बात करें तो तीन इफेक्ट्स हम देख सकते हैं कि भाई हुन्स के आने के साथ इंडिया में सोशल, पॉलिटिकल और इकोनॉमिक इंपैक्ट्स क्या हुए। सोशल मतलब आपका सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक। तो देखा जाए तो जो सामाजिक स्थिति थी, इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज देखिए, जो सामाजिक स्थिति थी उसमें किस चीज का जो है पतन होने लगा तो मोरालिटी, मोरालिटी लोगों की डिक्लाइन होने लगी, क्योंकि ये उसूलवादी शासक नहीं थे। ये क्या थे, बर्बर जनजाति थी, इनको तो बस खाना बदोश थे, जहां पर चीज मिल जाए उस पर अटैक कर दो और काम हो जाएगा। तो ये जो चीज थी वो इनके समय हुआ करती थी। तो इनके कारण, इंडिया में आने के कारण, देखिए ये इफेक्ट्स हम इंडिया में पढ़ रहे हैं कि हुन्स के अटैक के कारण इंडिया में क्या इंपैक्ट आया। तो एक इंपैक्ट जो सामाजिक इंपैक्ट है, सामाजिक असर क्या आया, तो भारत के लोगों की जो नैतिकता थी उस नैतिकता में पतन आया, मोरालिटी में पतन आया। जैसे कि भाई मोरालिटी क्या होती है, नैतिकता क्या होती है कि भाई आप किसी का गलत नहीं करो, लेकिन इनका यह था कि भाई अपना फायदा होना चाहिए, भाड़ में जाए दूसरे लोग। तो ये जो चीज है ये इनके अंदर से देखने मिलती है कि सोशल जो इंपैक्ट पड़ा वो मोरालिटी का डिक्लाइन इनके आने के बाद से हुआ। दूसरा, पॉलिटिकल सिस्टम डिस्टर्ब हुआ। पॉलिटिकल सिस्टम डिस्टर्ब होने का एक बहुत बड़ा रीजन था कि अगर आप सारे लोगों को लेकर नहीं चलोगे तो बहुत सारी चीजें कम्युनल राइट्स होना स्टार्ट हो जाएंगे। अब ये लोग क्या थे, इन्होंने बुद्धिज्म के बहुत ज्यादा ये <clears throat> अपोजर थे, क्योंकि ये खुद क्या मानते थे, हिंदू धर्म को मानते थे, तो बाकी जो धर्म है उनको उजाड़ना चालू कर दिया। और अगर ऐसा कोई भी राजा करेगा या कोई भी इस तरह का पॉलिटिकल सिस्टम रहेगा तो वहां स्टेबिलिटी नहीं रहेगी, क्योंकि आपको सबको लेकर चलना होता है। आप किसी एक धर्म विशेष को या किसी दूसरे धर्म को उजाड़ने में लगोगे और अपने धर्म को महान बताओगे तो आपका धर्म तो ये सिखाता ही नहीं है। तो ये एक बहुत जो पॉलिटिकल सिस्टम था वो भी इनके अंदर असर किया गया। जो मैंने आपको बताया कि ये बर्बर जनजाति थी, शुरू से मैं कह रहा हूं असभ्य हुआ करते थे। तो ये चीज ये इंडिया में आने के बाद जब इन्होंने इंडिया के धर्म को अपनाया तो उनके अंदर भी जो लोग थे उनसे जो आगे इन्होंने वैवाहिक संबंध बनाए, मैट्रिमोनियल अलायंसेस किए, फिर उनके जो बच्चे हुए, आगे जो पीढ़ियां बढ़ी, उनके अंदर इस तरीके से नैतिकता का भी पतन देखने मिलता है। और उनके बाद जो पॉलिटिकल सिस्टम स्टैब्लिश हुआ उनमें भी किसी भी तरीके से ना मोरालिटी थी, ना दूसरे रिलीजन्स की तरफ वो टॉलरेंट थे, सहिष्णु भी नहीं थे। तो यहां से जो है पॉलिटिकल सिस्टम के अंदर क्या आने लगी, एक एग्रेसिवनेस आने लगी। एग्रेसिवनेस भी हल्का वर्ड है, ये एकदम कट्टर होने लगे, बहुत ज्यादा टॉलरेंट नहीं थे किसी रिलीजन को लेकर। तो ये भी एक चीज जो है देखने मिलती है कि भारत के अंदर जो कट्टरता का प्रवेश हुआ, नैतिकता का पतन हुआ, इसके अलावा अपने धर्म को ही सबसे बड़ा मानना, दूसरे के धर्म का तिरस्कार करना, ये सारी चीजें किसके अटैक से देखने मिली इंडिया के अंदर। तो ये जो है सारी चीजें हुन्स के अटैक से देखने मिली। दूसरा देखिए, यहां पर जो भी रूलर्स थे ये इंडिया में आने के बाद यहां की फीमेल्स के साथ ये जो है इनका किसी भी तरीके से कोई डिसिप्लिन्ड वे नहीं था। ये बर्बर जनजाति थी, लूट लेते थे, उजाड़ देते थे पूरे, जितने भी किसी किंग को हराया तो वहां से जितनी फीमेल्स हैं उनको अपने पास ले आते थे। तो ये सारी चीजें जो है तो वुमेन्स के लिए इनके पास कोई रिस्पेक्ट नहीं था। वुमेन्स की पोजीशन बहुत ज्यादा डिक्लाइन हुई है इस समय। पेट्रियार्कल सोसाइटी थी हंड्रेड परसेंट है, क्योंकि रूलर तो मेल ही बनते थे और इनके अंदर भी नैतिकता मतलब मोरालिटी तो बिल्कुल नहीं थी। तो ये दोनों चीजें हैं। दूसरा अगर हम बात करें इकोनॉमिक इफेक्ट क्या हुआ, <clears throat> Was Buddhism the part of Hinduism और नॉट? देखो ये चीज जो है, आ, इस पर कमेंट नहीं करना चाहिए। अगर आप हिंदू कोड बिल के हिसाब से बात करें, इंडिया में जो हिंदू कोड बिल, जो हिंदू, अ, बिल एक्ट जो बना 1955-56 में, उसके हिसाब से हिंदू जो कह-, कहलाता है वो हिंदू कहलाते हैं कि सिखिज्म, बुद्धिज्म के फॉलोवर, जैनिज्म के फॉलोवर, ये सारे हिंदू कहलाते हैं, बट ये अलग-अलग धर्म है तो हम उसको उस तरीके से नहीं देख सकते, एक्ट के हिसाब से आप ये बोल सकते हैं। तो देखिए इकोनॉमिक इंपैक्ट क्या आया, इकोनॉमिक इंपैक्ट में भी क्या चीज है, जब आप यूरोप के साथ, जैसे आज की डेट में आप देखो तो बुद्धिज्म कितने सारे देशों में, चाइना में कौन सा मेजर रिलीजन है, बुद्धिज्म है। सेंट्रल एशिया के अंदर कई देश हैं जहां पे बुद्धिज्म फॉलो किया जाता है, तिब्बत के अंदर बुद्धिज्म है, म्यांमार के अंदर बुद्धिज्म है, कंबोडिया, लाओस, इंडोनेशिया, श्रीलंका, ये सारे बुद्धिज्म के फॉलोवर हैं। जब इन्होंने बुद्धिज्म के स्तूप, स्मारक, विहार, मोनेस्ट्री तोड़ना चालू किए तो कहीं ना कहीं उस समय जो ट्रेड रिलेशंस थे उन पर इंपैक्ट होना चालू किया, और ये तो सीधे जाकर किसी को उजाड़ ही देते थे, किसी पर भी कब्जा कर लेते थे। तो इस कारण, इस समय इन चीजों के कारण जो इकोनॉमिक इंपैक्ट था, जैसे आपने देखा होगा कहीं पर भी कोई वॉर हो रहा है तो उस वॉर के कारण इकोनॉमिक कंडीशन अच्छी होती है या बुरी होती है, चाहे फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ या सेकंड वर्ल्ड वॉर हुआ, तो यूरोप की पीठ जो कमर थी वो तोड़कर रख दी थी वॉर्स ने। तो इस समय भी इनका जो बहुत ज्यादा एग्रेसिव नेचर था, ये पीस की पॉलिसी तो इनकी कहीं देखने ही नहीं मिली, शांतिपूर्ण नीति तो थी ही नहीं। तो यहां पर जो है इसके कारण ट्रेड भी बहुत ज्यादा खराब हुआ। इसके अलावा जो आम लोग थे उनके अंदर भी जो चीजें थी धीरे धीरे कम होने लगी, आपस में बंटवारा होने लगा, जो म्यूचुअल कॉपरेशन था वो नहीं था, तो इकोनॉमिकली भी डिक्लाइन हुआ है यहाँ पे, इकोनॉमिक डिक्लाइन भी यहाँ पर बहुत तेजी से होना चालू हो गया है। तो ये भी एक चीज जो है इनके काल में देखने मिलती है। आज के टाइम में हुन्स कौन है? कोई भी नहीं है हुन्स। हुन्स यहाँ आए और हुन्स आने के बाद हिंदू धर्म को, जो इंडिया के रिलीजन्स थे उनको अडॉप्ट करने लगे। राजपूत जो बाद में हुए उनमें भी कई हुणों ने उनको, उनके धर्मों को मान लिया और वो खुद को राजपूत कहने लगे। तो ये चीजें हुन्स के बारे में देखने मिलती है। आज की डेट में हुण नहीं है, बट आपका जो एक ट्रांसफॉर्मेशन फेस है, जो आप प्राचीन भारत से मध्यकालीन भारत में जाएंगे तो एक ये जनजाति का नाम आता है, आज हमने उसके बारे में पढ़ा है। तो ये चीज आपको समझने आई होगी। तो ये जो चीज है ये मैंने आपको बताई है। इसके अलावा जो क्वेश्चंस आप लोग पूछ रहे थे कि सर अभी एग्जाम्स के लिए सिर्फ 40-50 दिन ही बचे हुए हैं, तो किस तरीके से इसको कवर करिए, तो देखिए मेरा यही कहना है, अगर आप पुराने पेपर्स को उठाकर देखेंगे तो मैं 5 मिनट में जितनी चीजें आपको बता सकता हूं मैं बताता हूं। सबसे पहले आप सिलेबस उठाइए, जो आपका पाठ्यक्रम है, सिलेबस के हिसाब से जो यूनिट है यूनिट नंबर वन से लेकर यूनिट नंबर टेन तक की बात करें तो देखा जाए तो इस बार के जो पेपर में हर यूनिट से लगभग दस नंबर के क्वेश्चंस आए हुए हैं। ऑन एन एवरेज देखा जाए तो पहली यूनिट से ग्यारह नंबर के क्वेश्चन आए, दूसरी यूनिट से ग्यारह नंबर के क्वेश्चन आए, किसी यूनिट से आठ नंबर के भी क्वेश्चन आए, तो हर यूनिट का वेटेज कितना है, दस नंबर है। लेकिन आप सबसे पहले इस चीज को डिसाइड करिए कि सिलेबस की एक एक पॉइंट को देखिए। अगर जैसे कि अगर हम बात करें कि अगर आपका कोई पॉइंट में लिखा है ट्राइब्स ऑफ एमपी, या फिर आपको लिखा है इंडिया के अंदर लिखा है पोस्ट इंडिपेंडेंस, जैसे पोस्ट इंडिपेंडेंस इस बार दो से तीन क्वेश्चन आए, क्योंकि हिस्ट्री आप पूरी पढ़ते हैं लेकिन पोस्ट इंडिपेंडेंस नहीं पढ़ते हैं कि भाई आजादी के बाद क्या हुआ, मतलब आजादी के बाद जो हमारे यहाँ स्टेट का रीऑर्गेनाइजेशन हुआ उसको बहुत अच्छे से पढ़िए। स्टेट के रीऑर्गेनाइजेशन के बाद जो हमारे प्राइम मिनिस्टर्स हुए उन्होंने क्या क्या पॉलिसीज करी हैं, इमरजेंसी का फेस पढ़िए, कौन कौन से अमेंडमेंट्स हुए हैं इंडिया में, वोटिंग के लिए क्या क्या चीजें हुई हैं, वुमेन्स के लिए क्या क्या चीजें हुई हैं, S T S C O B C के लिए क्या क्या चीज चेंज हुई है। तो सिलेबस को सबसे पहले उठाइए। सिलेबस उठाने के बाद जो सिलेबस में पॉइंटर दिए हैं उसके आसपास देखिए क्या वो क्वेश्चन आपको बन पाएंगे। अगर कोई टॉपिक उठाया, जैसे आपको इकोनॉमिक्स में एक टॉपिक दिया हुआ है आपका आरबीआई के बारे में या बैंक्स के बारे में, तो बैंक्स के बारे में आप क्या जानते हैं, टैक्स के बारे में आप क्या जानते हैं, इनडायरेक्ट टैक्स क्या होता है, डायरेक्ट टैक्स क्या होता है, जीएसटी क्या है, जीएसटी कब लागू हुआ है, तो उसके आसपास इंफॉर्मेशन गैदर करना चालू करिए। जैसे आपको महारत्ना कंपनी कितनी है इंडिया में, नवरत्ना कंपनी कितनी है, ये सीधे सीधे टॉपिक दिए हुए हैं। तो सबसे पहले आप सिलेबस उठाइए, सिलेबस उठाने के बाद टारगेट करना चालू करिए। टेंथ यूनिट काफी स्कोरिंग है, टेंथ यूनिट जिसमें कमीशंस दी हुई हैं, एक एक कमीशंस को अच्छे से पढ़िए। मेरा यह कहना है आप भले दो यूनिट पढ़कर जाइए exam में, लेकिन वो अच्छे से पढ़कर जाइए, क्योंकि पेपर में क्वेश्चन ऊपर ऊपर से नहीं पूछे जा रहे हैं, बहुत अंदर से पूछे जा रहे हैं। तो मेरा एक पर्सनल यही सजेशन है कि जिनको ऐसा लग रहा है आज की डेट में कि उनका exam नहीं निकलेगा, तो ये गलती मत करिएगा, क्योंकि मैं बता रहा हूं ये आखिरी के जो चालीस पचास दिन होते हैं इसी में सबसे ज्यादा पढ़ाइयां होती हैं। अगर आपने गिव अप कर दिया कि यार अब तो नहीं होगा, अगले बार का पेपर देंगे, तो ना अगले बार होगा ना इस बार होगा। तो जितना टाइम मिल रहा है उतना अपनी इंटेंसिटी को बढ़ाइए, एक एक टॉपिक वाइज, जब तक वो टॉपिक पूरी तरह से अच्छे से समझ नहीं आता है आगे मत बढ़िए। आप सिलेबस को पूरा टच करेंगे उससे कोई भी फायदा नहीं होगा। आपको exam में ये नहीं देखा जाएगा कि आप पहली यूनिट से दसवीं यूनिट हर चीज पढ़कर आए आप, लेकिन जितनी चीज पढ़कर आए वो अच्छे से पढ़कर आए तभी आपको मार्क्स मिलेंगे। नहीं तो आप टेन की टेन यूनिट पढ़कर चले गए और मार्क्स आपके पूरे नहीं आ पाएंगे, क्योंकि आपको अच्छे से थरोली पढ़ना पड़ेगा। टेंथ यूनिट में अगर आप इलेक्शन कमीशन पढ़ रहे हैं, आप यूपीएससी पढ़ रहे हैं, आप फूड कमीशन पढ़ रहे हैं, तो हर एस्पेक्ट्स को कवर करिए। उसके बाद नाइन्थ यूनिट पर आइए, जो टेक्नोलॉजी वाला पार्ट है। इलेक्ट्रॉनिक्स से देखिए कि इलेक्ट्रॉनिक्स में क्या क्या आईसी क्या होती है, डायोड्स क्या होते हैं, ट्रांजिस्टर्स क्या होते हैं, गेट्स क्या होते हैं। इसके अलावा जो है आपका इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर जो आपका पी टाइप, एन टाइप जो सेमीकंडक्टर्स हैं उनका क्या रोल है, आपका आईसीटी में इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी में कि कैसे इंफॉर्मेशन पास होती है, उसके अंदर थोड़े बहुत जो चीजें हैं जैसे रिमोट सेंसिंग, जीआईएस, जीपीएस, इनको थोड़ा सा देखिए। ई कॉमर्स क्या है, ई कॉमर्स में अभी कौन कौन सी कंपनी काम कर रही है, इंटरनेट का क्या रोल है, साइबर सिक्योरिटी में क्या चीजें हैं, अभी देश विदेशों में कहां पर साइबर अटैक्स हुए हैं, कौन कौन से रोबोट्स अभी काम कर रहे हैं। इसके अलावा जो इंडियन स्पेस प्रोग्राम चल रहा है, जो यूनिट नंबर आपका सेवन है उसमें दिया हुआ है। स्पोर्ट्स के बारे में अभी कौन कौन से इवेंट्स हुए हैं, इनमें कौन प्लेयर जीता है, जैसे आपको लिस्ट बनानी पड़ेगी। तो ये जितने भी यूनिट्स हैं आपकी दी हुई हैं, उन यूनिट्स के अंदर एक एक टॉपिक को मैं कह रहा हूं उनको ध्यान से पढ़कर जाइए। तो जो ऐसी चीजें जैसे हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, आपका पॉलिटी है, इकोनॉमिक्स, जो बड़े बड़े सब्जेक्ट हैं इनको आप पढ़िए, मैं मना नहीं कर रहा हूं, लेकिन इनमें से जो चीजें हैं जैसे आपने हिस्ट्री में बैटल्स पढ़ लीजिए, पॉलिटी में आर्टिकल्स पढ़ लीजिए, कौन का क्या है, ये सबसे पहले क्लैरिटी करिए। लेकिन जो स्कोरिंग यूनिट्स हैं जिनमें आपको कम पढ़ने पर ज्यादा मार्क्स आएंगे, तो इस टाइम पर मेरी सलाह वही है कि उन यूनिट्स पर ज्यादा फोकस करिए। जैसे कि आपके साइंस के अंदर जो यूनिट नंबर सेवन है, उस साइंस के अंदर अगर देखा जाए तो आपका क्या दिया हुआ है, जैसे फूड टेक्नोलॉजी है, तो अभी इंडिया में फूड टेक्नोलॉजी पर क्या चल रहा है, फूड प्रोसेसिंग पे क्या चल रहा है, जो हमारे कृषि बिल थे, जो कृषि पर कानून आए थे, उनमें फूड टेक्नोलॉजी के ऊपर क्या दिया हुआ था, इन्वायरमेंट में अभी क्या क्या घटनाएं हो रही हैं। तो आप सिलेबस को उठाइए, सिलेबस को तोड़िए और एक एक टॉपिक को तब तक पढ़िए जब तक उस पर आप अच्छे से कमांड नहीं कर पा रहे। सारी चीजें कवर करने की कोशिश करेंगे तो आपकी चीजें नहीं होंगी। जितनी चीजें अभी जो टाइम बचा हुआ है उस हिसाब से चीजों को फॉलो करिए और पेपर अच्छे से निकालिए। यही मेरी विशेष है। ऑल द बेस्ट सभी को। तो thank you very much for watching this, have a great day. अगर ये लेक्चर अच्छा लगा हो तो कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइएगा। Thank you very much.